हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो हमारी ज़मींदारनी मल्लिका हाजिर हैं और साथ में हमारे समर बाबू जो मजनू बने बने लैला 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 करके हर जगह गुनगुन को खोज रहे हैं, पर हमारी लैला गुनगुन कहाँ गई क्या पता समर को। तो यहाँ पे तो समर का कहना उफ मैं तो सबसे थक चुका हूँ, और यहाँ पे शक का सुई का कांटा जो जा रहा है वो राधिका की मम्मी के तरफ जा रहा है, क्योंकि समर की मम्मी ज़मींदारनी मैडम ने कह दिया कि मुझे तो पूरा पूरा राधिका की मम्मी के ऊपर ही डाउट है। क्यों? क्योंकि उनके पास तो कोई काम धाम नहीं है ना, वो भाई संस्कारी नहीं है और और तो और घरेलू भी नहीं है। समर की मम्मी कितनी घरेलू है, देखो बैग उठा के गांव जाती है, कुछ दिन के लिए गायब रहती है और फिर गांव से दौड़े दौड़े एक फ़ोन में चली आती है कि बेटा ने मेरे फ़ोन किया है, मैं जाऊं देखूं उसको क्या तकलीफ़ हो गया, बेचारा अकेले रहता है ना दिल्ली में। हाय कितनी संस्कारी हैं आप समर की मम्मी, और कितनी घरेलू भी हैं। इतनी घरेलू आप हैं कि बिना दुपट्टा के आप सब जगह चली जाती हैं, वाह। और घरेलू राधिका की मम्मी बिल्कुल भी नहीं है, उससे तो घरेलूपन कुछ आता ही नहीं है, कैसे आएगा, बेटी के संग आपके घर में पड़ी हुई है, ऊपर सब तो किडनैपिंग भी सीख गई है, वाह भाई वाह। इसलिए हमारे समर बाबू ने कहा है अब तो मन करता है कि ये शहर छोड़ दूं और गांव में चला जाऊं। हाँ समर तुम गांव चले जाओ, चले जाओ, क्योंकि तुम्हारी मम्मी ने खुद कहा कि मेरा समर तो कहीं भी रहेगा, कमा लेगा, क्या करे, ध्रुव तो वो भी नहीं कमा सकेगा। हाँ कैसे ध्रुव कमा सकेगा भाई, ध्रुव को लड़की पटाना नहीं आता जो समर को आता है। समर से कुछ काम हो ना हो, लड़की पटा के उसके बाप माँ से सब कुछ हथियाना अच्छा आता है, जो ध्रुव ने नहीं सीखा। इसलिए तो समर कभी भी कुछ भी कमा सकता है जो ध्रुव नहीं कमा सकता। और दूसरी बात है समर, तुम गांव जाओगे तो अच्छा रहेगा, शहर की लड़कियां भी तुम्हारे से बचेंगी और तुम भी डोरे डालने से बचोगे। शहर में रहोगे तो ऐसी गुनगुन राधिका और पता नहीं और कौन कौन आगे पीछे आती रहेंगी, और गाँव में रहोगे तो एक ही घूंघट में रहेगी जो तुम्हारे उपले उपले वो सब करती रहेगी, अपने गाय गैया भैंसी की सेवा करती रहेगी। वो सभी करवाओ अपनी बीवी से और वहीं पे ही रहो गांव में बस के, यहाँ शहर में बसने की ज़रूरत नहीं है। हम भी ऊब चुके हैं तुम्हारे vlog को देख देख के देख देख के तंग आ चुके हैं, इसीलिए बोल रही हूँ जाओ गांव में जाके बसो, क्योंकि वहाँ गुनगुन भी तुम्हारे लिए नहीं ठीक है और ना ही राधिका, दोनों ही ये सब काम नहीं करने वाली। उससे अच्छा गाँव में रहोगे, कोई गाँव की लड़की से शादी करो जो तुम्हारी मम्मी के पैर दबाए और वहाँ पे गैया भैंसी सबकी सेवा करे और तुम्हारी भी सेवा करे, खासकर तुम्हारा गला भी दबा दे तो चलेगा। अब देखते हैं क्या होता है आगे, क्योंकि गुनगुन मैडम तो है गायब और अभी जा रही है हमारी ज़मींदारनी मैडम राधिका की मम्मी से मिलने। तो आगे आगे देखते हैं होता है क्या, और ये दोनों माताएं जब मिलेंगी तब क्या बम ब्लास्ट होता है। तो चलिए सुनो इसका vlog vlog अच्छा लगा हो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा भी टंग ट्विस्ट हो जा रहा है इन लोग के चक्कर में। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय।